हमें जनरली ये बोल दिया जाता है कि इस सेंटेंस में हमें third form of the verb या second form of the verb लगाना है, पर हमें कोई ये नहीं सिखाता है कि डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ verb क्या होते हैं असल में और उन्हें कहाँ कहाँ किस तरह से यूज़ करना होता है। तो इस वीडियो में हम आज डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ verb के बारे में ही बात करने वाले हैं और ये क्लियर करवाने वाले हैं कि कौन सा फॉर्म कहाँ यूज़ होता है और first form, second form, third form कैसे हम लगा सकते हैं। So welcome to Study Medha Academy और आज हम बात करने वाले हैं डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ verb के बारे में। अगर आपने अभी तक के हमारी वेबसाइट विज़िट नहीं करी हो या फिर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो I would recommend कि आप एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी वेबसाइट पे भी विज़िट करिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे दिमाग में आता है वो ये है कि what is verb, verb होता क्या है? Verbs are words that show an action, sing, occurrence, develop और स्टेट ऑफ बीइंग, एग्जिस्ट। मतलब verbs वो वर्ड्स होते हैं जो किसी एक्शन के बारे में, जो हो रहा होता है उसके बारे में बताते हैं या कुछ चीज़ जो एग्जिस्ट कर रही होती है उसके बारे में बताते हैं। verbs मतलब बेसिकली क्रियाएं होती है जो कि चल रही होती है। Almost every sentence requires a verb, मतलब हर सेंटेंस में हमें verb की ज़रूरत होती है और हर सेंटेंस में हम एक verb का यूज़ करते हैं। The basic form of a verb is known as its infinitive, मतलब जो verb होता है बेसिक फॉर्म में उसको हम इन्फिनेटिव बोलते हैं। इसके बारे में हम आगे और अच्छे से पढ़ेंगे। तो अब हम आते हैं फॉर्म्स ऑफ verb पे। तो जैसे अभी हमने पढ़ा कि जो बेस फॉर्म रहता है, जो नॉर्मल verb होता है, उसको हम बोलते हैं इन्फिनेटिव, और उसी का जो सेकंड फॉर्म होता है वो होता है पास्ट, और जो third form of the verb होता है वो होता है पास्ट पार्टिसिपल। जब हम टेंसेस पढ़ते हैं तब हमें past participle form of the verb की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, और जब भी हम प्रेजेंट टेंस में नॉर्मली कोई सेंटेंस बोलते हैं तब हम उसमें जो verb होता है उसका इन्फिनेटिव फॉर्म यूज़ करते हैं। तो अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ verbs की, मतलब verbs कितने टाइप के होते हैं। तो verbs को हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड करके रखा है, एक होता है रेगुलर verbs और एक होता है इर्रेगुलर verbs. रेगुलर verbs में क्या होता है कि जो हमारा बेस फॉर्म होता है verb का, जो हमारा फर्स्ट फॉर्म होता है verb का, उसमें हम अगर सिर्फ ईडी जोड़ देते हैं तो वही उस verb का सेकंड और थर्ड फॉर्म भी बन जाता है।
और वहीं अगर हम इरेगुलर verbs की बात करें तो उसमें जो पूरा का पूरा verb है वही चेंज हो जाता है, पूरा वर्ड ही चेंज हो जाता है सेकेंड और थर्ड फॉर्म में। जनरली 97% केसेस में हम एक verb में ईडी जोड़ करके उस verb का सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म लिखते हैं और जो बाकी रिमेनिंग तीन परसेंट verbs होते हैं उन्हें हम इरेगुलर verbs में कैटेगराइज करते हैं। तो आइए इनके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं ताकि आपको रेगुलर verb और इरेगुलर verbs में अच्छे से डिफरेंस पता चल जाए। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे सामने लिस्ट है रेगुलर verbs की। तो रेगुलर verb में जैसे यहाँ पे तीन सेक्शंस में हमने इसे डिवाइड करके रखा है, इन्फिनेटिव, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल। इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट वाला कॉलम फर्स्ट फॉर्म के लिए है, then second form and then last one is for third form. तो जैसे हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो बेस फॉर्म है बस उसी बेस फॉर्म में हमने ईडी ऐड कर दिया है और वही चीज़ उसका सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सेप्ट, तो उस एक्सेप्ट में हमने जब ईडी लगा दिया A C C E P T E D, तो वो उसका पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी बन गया। सिमिलरली एक्ट का एक्टेड हो गया और उसका पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी एक्टेड ही हो गया। एंड बेक का बेक्ड बेक्ड, बिहेव का बिहेव्ड बिहेव्ड, क्लोज का क्लोज्ड क्लोज्ड और कंपेयर का कंपेयर्ड और कंपेयर्ड। तो जैसे हमने यहाँ पे बात करी थी रेगुलर verbs में ईडी लगा देने से जो बेस फॉर्म होता है वो कन्वर्ट हो जाता है सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में। अब हम देखते हैं इरेगुलर verbs के एग्जाम्पल। तो जैसा कि हमने बात करी थी कि जो इरेगुलर verbs होते हैं उनका सेकेंड फॉर्म मतलब सिंपल पास्ट और थर्ड फॉर्म मतलब पास्ट पार्टिसिपल दोनों ही एकदम अलग-अलग वर्ड्स हो जाते हैं। तो ये वैसे तो तीन परसेंट ही होते हैं ऐसे वर्ड्स, बट then जैसे कि आपको पता है कि इंग्लिश में वोकेबलरी कितनी वास्ट है, तो उस इतने सारे वर्ड्स में से, इतने सारे परसेंटेज में से अगर हम तीन परसेंट की भी बात करें तो वो बहुत सारे verbs हो जाते हैं। बट then मैंने यहाँ पे कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स लिए हैं जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ करते हैं, ताकि आपको अगर इंग्लिश बोलना है या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना हो तो ये लिस्ट आपके काम की हो।
तो जैसे मैंने यहाँ पे वापस से फर्स्ट कॉलम रखा है अपने बेस फॉर्म के लिए, then second column is for simple past and last one is for past participle, मतलब फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म। तो जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जैसे बी है, एग्जाम्पल बी, तो बी का वॉज या वर हो जाता है और पास्ट पार्टिसिपल जो होता है वो बीन हो जाता है। सिमिलरली do का second form is did and third form is done. Eat का एट और ईटन, फील, फेल्ट, फेल्ट। तो यहाँ पे जैसे हम फील में देख रहे हैं कि सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म जो है वो सेम ही है, बट then first form से कुछ अलग है। तो ये कैटेगरी जो होती है ये भी इर्रेगुलर verbs में ही आती है। ये ज़रूरी नहीं है कि सेकंड और थर्ड फॉर्म भी अलग-अलग हो, सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम हो सकते हैं, बट then वो फर्स्ट फॉर्म से कुछ अलग होंगे और उनमें ईडी जुड़ने के बजाय वो पूरा का पूरा वर्ड ही चेंज हो जाएगा। तो जैसे हमने यहाँ पे एग्जाम्पल देखा था फील का फेल्ट और फेल्ट, वैसे ही फाइंड का भी सेकेंड और थर्ड फॉर्म फाउंड और फाउंड ही रहता है। गेट का सेकेंड फॉर्म होता है गॉट और थर्ड फॉर्म हो जाता है गॉटन। Then give का हो जाता है गेव और गिवन। गो का हो जाता है वेंट और गॉन। Have, अगर हैव हमारा बेस फॉर्म है या फिर ही और शी के साथ में हम जैसे हैज़ यूज़ करते हैं, तो इसीलिए अगर हैव हो या हैज़ हो फर्स्ट फॉर्म में तो उसका सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म हैड हो जाता है। ये वाला जो हैव वाला एग्जाम्पल है इसे आपको ध्यान में रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है because tenses में भी इसका यूज़ होता है। Then here का हर्ड हो जाता है और उसका थर्ड फॉर्म भी हर्ड ही होता है। नो का हो जाता है न्यू और नोन। लीव का लेफ्ट और लेफ्ट रहता है थर्ड और सेकेंड फॉर्म। एंड मेक का भी मेड मेड रहता है सेकेंड फॉर्म। तो ये थी हमारे लिस्ट ऑफ इर्रेगुलर verbs. अगर आपको और verbs चाहिए हो तो वो भी आपको बहुत इजीली किसी भी ग्रामर की बुक में मिल जाएंगे। तो I hope आपको इर्रेगुलर और रेगुलर verbs में कैसे सेकेंड और थर्ड फॉर्म में एक बेस फॉर्म को कन्वर्ट करते हैं ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हो या किसी भी सेकेंड या थर्ड फॉर्म में आपको डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो एंड तक के समझ में आई और आपको पसंद भी आई तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल स्टडी मेधा को सब्सक्राइब भी करना। और हमारी वेबसाइट के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही डाल दी है, तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप एक बार उस लिंक पे जाके हमारी वेबसाइट भी विज़िट करिए। Thank you so much for watching this video till the end.